फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं ऑल न्यू tvs के Apache R T R one eighty two V को ऑल न्यू tvs के Apache R T R one sixty four V के न्यू मॉडल से। दोनों ही यहाँ पे बिल्कुल ही लेटेस्ट 2024 वाली वेरिएंट्स है। और फ्रेंड्स, इन दोनों के अगर हम यहाँ पे डिफरेंसेस की बात करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा है, बट अगर आप प्राइसिंग वाइज देखते हैं तो दोनों ही बाइक्स यहाँ पे आपको सिमिलर मिल जाती है। वन एटी टू वी का फ्रेंड्स ये टॉप मॉडल है और करेंटली जो इसका ऑन रोड प्राइस है वो जा रहा है one lakh sixty one thousand rupees के अप्रॉक्स में। और वहीं अगर आप फ्रेंड्स 160 4v को देखते हैं तो ये भी इसका सबसे टॉप मॉडल है, आर एम स्पेशल एडिशन। इसका जो करंट ऑन रोड प्राइसिंग है वो भी आपको मिलता है one lakh sixty one thousand rupees के अप्रॉक्स में। तो प्राइसिंग यहाँ पे सेम है, बट अगर आप फ्रेंड्स लुक्स वाइज देखते हैं, इंजन वाइज देखते हैं और फीचर्स वाइज देखते हैं तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। तो आज के इस वीडियो को पूरा देख लें, आपकी सभी डाउट्स क्लियर हो जाएगी कौन सी बाइक ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी ऑप्शन है वो आपको हम आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स आप दोनों का फ्रंट लुक देख लें। फ्रंट से फ्रेंड्स यहाँ पे बाइक जो कुछ ऐसी लगती है। यहाँ पे 160 4v का जो आपको डिज़ाइन है वो थोड़ा ज़्यादा स्पोर्टी देखने को मिलेगा। यहाँ पे वाइज़र वगैरह आपको नहीं मिलता, ये आती है स्मार्ट एक्स कनेक्टिविटी के साथ में। और फ्रेंड्स यहाँ पे आपको मिलता है एलईडी में डीआरएल्स और एलईडी में ही लाइट्स, जो कि फुल एलईडी यहाँ सेटअप में आपको कंपनी ऑफर करती है। वहीं अगर आप फ्रेंड्स 180 में देखते हैं तो यहाँ आपको मिलता है एलईडी में डीआरएल्स और यहाँ पे कंपनी आपको टॉल वाइज़र वाला जो डिज़ाइन है वो प्रोवाइड करती है। tvs का आपको लोगो दिखेगा और यहाँ पे भी जो लाइट्स हैं वो फुल एलईडी में आपको मिल रहा है। ये भी मॉडल आता है फ्रेंड्स स्मार्ट एक्स कनेक्टिविटी के साथ में। और अगर आप इस साइड से देखते हैं तो कुछ ऐसा आपको यहाँ पे लुक जो है वो मिल जाता है। अगर हम बात करते हैं फ्रेंड्स दोनों के यहाँ पे टायर प्रोफाइल के बारे में, फ्रंट वाला, तो दोनों में ही जो फ्रंट का टायर्स है वो यहाँ पे आपको सिमिलर मिलता है। यहाँ पे आपको हम टायर जो है वो दिखाते हैं। इसका जो फ्रंट का टायर है वो है नाइन्टी बाई नाइन्टी का, सेवनटीन इंचेस के अलॉय व्हील्स पे माउंट है। और वहीं अगर आप फ्रेंड्स इसके टायर्स को देखते हैं तो ये भी फ्रेंड्स आपको सेम मिलता है नाइन्टी बाई नाइन्टी का ही, ये भी सेवनटीन इंचेस के ही अलॉय व्हील्स पे माउंट है। और वहीं अगर हम बात करते हैं फ्रेंड्स दोनों बाइक्स के माइलेज के बारे में, तो 180 का जो माइलेज है वो आपको 42 के अप्रॉक्स में देखने को मिल जाएगा और इसका जो माइलेज है वो आपको 45 के अप्रॉक्स में यहाँ पे मिलता है। तो दोनों में यहाँ पे डिफरेंसेस जो है वो आपको माइलेज में मिलता है, साथ के साथ इंजन में भी मिलता है। इसका जो इंजन है वो कंपनी आपको ऑफर करती है 177.4 सीसी का ऑयल कूल्ड ये इंजन है और पावर प्रोड्यूस करता है 16.78 bhp का, टॉर्क प्रोड्यूस करता है 15.5 Nm का। और इसके अगर आप फ्रेंड्स इंजन को देखते हैं तो इसमें आपको इंजन मिलता है 159 सीसी का, जो कि फ्रेंड्स पावर प्रोड्यूस करता है 16.2 bhp का, टॉर्क प्रोड्यूस करता है 14.8 Nm का। तो इसका जो इंजन है वो थोड़ा सा कम पावर और टॉर्क प्रोड्यूस कर रहा है क्योंकि ये 160 सीसी में आपको मिल रही है। और वहीं फ्रेंड्स इसका जो पावर और टॉर्क है ये आपको इससे ज़्यादा देखने को मिलता है, तो इसलिए भी फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा आपको जो माइलेज में है उसमें डिफरेंस मिल जाता है। बाकी अगर आप फ्रेंड्स यहाँ पे दोनों ही बाइक्स के कंप्लीट डिज़ाइन को देखते हैं तो आपको यहाँ पे डिफरेंसेस मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे कंपनी जो आपको लिवर्स प्रोवाइड कर रही है ये फ्रेंड्स यहाँ पे एडजस्टेबल है।
आप इन्हें यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं, जो कि आपको फ्रेंड्स 180 में नहीं मिलता। यहाँ पे नॉर्मल लीवर्स कंपनी ऑफर कर रही है। बाकी अगर हम बात करते हैं दोनों के यहाँ पे टैंक डिज़ाइन के बारे में, तो टैंक के आप डिज़ाइन को यहाँ पे देख सकते हैं। इसका जो टैंक है वो आपको मिलता है सिंगल पीस में, एक हॉर्स की बैजिंग है और इसका जो टैंक है ये यहाँ पे आपको फाइबर बॉडी में कंपनी प्रोवाइड करती है। वहीं अगर आप 180 में देखते हैं तो यहाँ पे आपको मिलता है मेटल में टैंक, RTR की बैजिंग, और इसका ये जो पार्ट है ये बस यहाँ पे फाइबर का है। तो देखने में फ्रेंड्स कुछ ऐसा यहाँ पे आपको लुक्स जो है वो मिलता है। दोनों में ही कंपनी सिंगल में सीट ऑफर करती है और टेल लाइट्स दोनों में आपको एलईडी में मिल जाता है। इसमें एलईडी का डीआरएल्स भी आपको मिलता है। और फ्रेंड्स कंप्लीट आप बैक लुक्स अभी देख पा रहे होंगे दोनों ही बाइक्स का, काफ़ी स्पोर्टी आपको मिलती है। अगर आप फ्रेंड्स दोनों के मीटर कंसोल की बात करते हैं तो इसका जो मीटर कंसोल है वो भी आपको फ्रेंड्स फुल डिजिटल में यहाँ कंपनी प्रोवाइड करती है। मीटर कंसोल ऑलमोस्ट दोनों में यहाँ पे सेम है। दोनों में ही आपको यहाँ पे राइडिंग मोड्स भी मिल जाता है। जैसे कि इसमें कंपनी आपको प्रोवाइड करती है फ्रेंड्स तीन राइडिंग मोड्स, अर्बन, रेन और स्पोर्ट्स। तो तीन राइडिंग मोड्स यहाँ भी आपको मिल रहा है, जो कि यहाँ से फ्रेंड्स स्विच है। बाकी यहाँ मिलता है इंजन किल स्विच, नीचे आपको मिलता है इलेक्ट्रिक स्टार्ट। यहाँ पे कंपनी आपको प्रोवाइड करती है high beam, low beam pass, indicators और हॉर्न। क्लिप ऑन में हैंडल बार यहाँ आपको मिल रहा है। और वहीं अगर आप फ्रेंड्स इसमें देखते हैं तो इसका भी जो मीटर कंसोल का सेटअप है वो यहाँ पे सेम है। इसमें भी आपको यहाँ पे राइडिंग मोड्स का स्विच मिलता है। तीन राइडिंग मोड्स कंपनी इसमें भी यहाँ पे ऑफर करती है। और बाकी यहाँ पे भी engine kill switch, electric start है। एक यहाँ पे एक्स्ट्रा स्विच आपको दिखेगा जो कि डीआरएल्स ऑन और ऑफ करने के लिए यहाँ पे कंपनी ने दिया है। बाकी यहाँ पे आपको मिलता है pass, high beam, low beam, indicators, horn और एक यहाँ पे फ्रेंड्स कनेक्टिविटी का स्विच। एक सिंगल पीस में कंपनी यहाँ पे जो है वो कंपनी हैंडल बार आपको ऑफर कर रही है। फ्यूल फिलिंग ऑप्शन जो है वो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको थोड़ा सा साइड में देखने को मिलेगा, जो कि राइट हैंड साइड के यहाँ पे शिफ्ट है। और बाकी ओवरऑल में अगर आप कंप्लीट सेटअप को देखते हैं तो कुछ ऐसा आपको मिलता है दोनों का ही। अभी आप देख रहे हैं फ्रेंड्स लेफ्ट हैंड साइड का प्रोफाइल। लेफ्ट हैंड साइड से फ्रेंड्स यहाँ पे बाइक जो है वो आपको कुछ ऐसी दिखेगी। दोनों में ओपन चेन सिस्टम आपको मिल जाता है। फाइव स्पीड गियर बॉक्स का सेटअप कंपनी ऑफर करती है। और उसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पे टायर हगर जो है वो एक्स्ट्रा देखने को मिलेगा। साड़ी गार्ड यहाँ पे फ्रेंड्स आपको मिल जाता है दोनों ही बाइक्स में। Side stand cut off sensor company यहाँ पे प्रोवाइड कर रही है, जो कि फ्रेंड्स आपको यहाँ पे दिख जाएगा। बाकी गियर बॉक्स का जो सेटअप है वो भी यहाँ पे सेम है, दोनों में ही फाइव स्पीड गियर बॉक्स का आपको सेटअप मिल जाता है। लेग गार्ड वगैरह यहाँ पे लगा हुआ है। और अगर आप रेयर के टायर प्रोफाइल की बात करते हैं तो इसका जो रेयर का टायर है वो मिलता है आपको 120 सेक्शन का, 120 बाई सेवेंटी का। और इसमें कंपनी रेयर में प्रोवाइड करती है एम आई जी के यहाँ पे शॉक एब्जॉर्बर्स। वहीं अगर आप फ्रेंड्स इसमें देखते हैं तो इसमें आपको वाइडर टायर्स मिलता है रेयर में, 130 सेक्शन का यहाँ पे आपको टायर मिलता है। और साथ के साथ यहाँ कंपनी मोनोशॉक सस्पेंशन भी आपको ऑफर करती है। अगर आप एग्जॉस्ट की बात करते हैं तो इसमें आपको लॉन्ग लेंथ वाला एग्जॉस्ट मिलता है। इसमें कंपनी आपको प्रोवाइड करती है शॉर्ट लेंथ वाला एग्जॉस्ट। और अगर आप यहाँ से लुक्स देखते हैं तो कुछ ऐसा मिल जाता है। दोनों में ही आपको डुअल डिस्क ब्रेक्स का जो ऑप्शन है वो देखने को मिलेगा।
तो दोनों को ही आप फ्रेंड्स यहाँ पे डिटेल्स में अभी यहाँ पे आपने देखा होगा। अगर आप सीट वाइज भी देखते हैं तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको इसमें जो सीट्स है वो डुअल टोन में यहाँ कंपनी प्रोवाइड करती है, ब्लैक एंड रेड में, और यहाँ पे आपको मिलता है सिर्फ ब्लैक में सीट। बाकी ओवरऑल में फ्रेंड्स अगर आप बाइक को यहाँ पे देखते हैं डिटेल्स में तो कुछ ऐसे आपको डिफरेंसेस मिलते हैं जिसमें कि फ्रेंड्स यहाँ पे हमने जो है वो इंजन का आपको डिफरेंस बता दिया है, माइलेज का डिफरेंस बता दिया है, फीचर्स का आपको यहाँ पे आइडिया लग गया होगा। अब हम बात करते हैं दोनों के फ्यूल टैंक के बारे में। तो दोनों में ही जो फ्यूल टैंक है वो आपको मिलता है फ्रेंड्स 12 लीटर्स के अप्रॉक्स का, और दोनों ही बाइक्स फ्रेंड्स यहाँ पे जो टॉप स्पीड है वो लगभग 115 का आपको प्रोवाइड करती है। तो बाइक के यहाँ पे परफॉर्मेंस वाइज भी आप देखते हैं तो काफ़ी अच्छा आपको परफॉर्मेंस बाइक यहाँ पे डिलीवर करेगी। और आप हमें कमेंट करके ज़रूर से बताएं कि आपको यहाँ पे बेस्ट कौन सी बाइक लगी है। अगर आप मुझसे पूछते हैं तो फ्रेंड्स 164 भी, भी एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है और 182 भी भी, बट यहाँ पे आपकी अपनी पर्सनल चॉइस है। अगर आपको थोड़े से ज़्यादा फीचर्स चाहिए, जैसे कि यहाँ पे आपको मिलता है एडजस्टेबल लीवर्स, और यहाँ पे आपको वाइडर टायर्स मिल जाता है, साथ के साथ यहाँ पे आपको मिल जाता है एक बल्कि एग्जॉस्ट और थोड़ा स्पोर्टी डिज़ाइन। तो अगर आपको फ्रेंड्स इन सब चीज़ों की ज़रूरत है तो आप जा सकते हैं 164V के साथ। बट अगर आपको चाहिए फ्रेंड्स एक नॉर्मल यहाँ पे जो डिज़ाइन चलता आ रहा है 162V वाला, तो आप जा सकते हैं 180 के साथ। यहाँ पे आपको उतने फीचर्स नहीं मिलते हैं जैसे कि एडजस्टेबल लीवर्स वगैरह। बाकी यहाँ पे ऑलमोस्ट सभी कुछ सेम है और दोनों में ही आपको कंपनी यहाँ पे ऑयल कूल्ड इंजन ऑफर करती है। तो आज के इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं। मैं होप करता हूँ आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गई हो। जल्दी मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए I am Satyam Gupta signing off. Thank you friends.